So hi guys, welcome back. मेरा नाम Abhinesh है और आप सभी का मेरे इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों मैं फिर से हाजिर हूँ एक और नए ट्यूटोरियल के साथ और आज के इस ट्यूटोरियल में हम लोग सरस्वती पूजा यानी कि बसंत पंचमी के लिए एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन तीन सोशल मीडिया का post design करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। हमेशा की तरह मैं आपको अपना इमेज दिखा दे रहा हूँ। यहाँ देखिए एक इमेज है एंड सिंपली इसके अंदर कुछ कंटेंट है जिसको आज के इस पोस्ट में हम लोग यूज करने वाले हैं। इन सबको आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाउनलोड कर सकते हो। चलिए चलते हैं Photoshop पर। ये हमारा Photoshop का सॉफ्टवेयर है एंड uh, सबसे पहले क्या करना है, आपको एक बैकग्राउंड क्रिएट करना है, ठीक है। तो मैं सिंपली व्हाइट बैकग्राउंड लेके चल रहा हूँ। आपको जो बैकग्राउंड चाहिए आप अपने अनुसार बैकग्राउंड ले लेना, ठीक है। सो, ये मेरा बैकग्राउंड हो गया। सिंपली मैं क्या करता हूँ, इस इमेज को यहाँ से ड्रैग करता हूँ एंड अपने Photoshop में लाके इसको ड्रॉप कर दे रहा हूँ, ठीक है। हालांकि इमेज ऐसा था नहीं, मैं इसको बना कर रखा था। मैं आपको ओरिजिनल इमेज भी दे दूंगा, देखना कितना ये बेकार टाइप का इमेज था, बट मैं इसको सही कर लिया हूँ एंड मैं इसको एडजस्ट करता हूँ। अब हम लोग क्या करेंगे फ्रेंड्स, सबसे पहले क्या करते हैं, हम लोग इसके अंदर कुछ टेक्स्ट टाइप कर लेते हैं, ठीक है। जो हमारा टेक्स्ट था, सबसे पहले हम लोग हैप्पी यहाँ से टाइप कर लेते हैं। सिंपली मैं टाइप टू लेता हूँ एंड मैं यहाँ पे हैप्पी लिख लेता हूँ। इसका कलर ब्लैक रखेंगे एंड इसको हम लोग बड़ा कर लेते हैं। अभी हम लोग फॉन्ट फैमिली चेंज नहीं करेंगे, हम लोग एक बार में जब इसका अलाइनमेंट बनाएंगे तो इसका फॉन्ट की फैमिली हम लोग चेंज करेंगे, ठीक है। एंड सेकंड कंटेंट हमारा ये है बसंत पंचमी। सिंपली मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ एंड इसी को ऑल्ट शिफ्ट के साथ ड्रैग करके डुप्लीकेट करके कंट्रोल भी कर दे रहा हूँ, तो इसमें ये पेस्ट हो जाएगा, ठीक है। इसको छोटा कर ले रहे हैं हम लोग और छोटा कर ले रहे हैं। अभी आपको ये समझ में नहीं आ रहा होगा क्या लिखा है, बट ये जो लिखा है मैं आपको बता दूंगा। अभी मैं इसकी फॉन्ट की फैमिली चेंज करूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि वो क्या लिखा हुआ है, ठीक है। एंड यहाँ पे हम लोग इसमें पेस्ट करते हैं, सबको सेलेक्ट करेंगे एंड सेंटर एंड लाइन रखेंगे। इस बात को आप याद रखना, इसको सेंटर एंड लाइन करना है। सो, यहाँ तक तो हमारा हो गया, बट ये जो टेक्स्ट हमारा है वो बहुत ही बेकार दिख रहा है। तो हम लोग क्या करते हैं, फटाफट इसका फॉन्ट की फैमिली चेंज करते हैं। सबसे पहले हम लोग हैप्पी का फॉन्ट फैमिली चेंज कर लेते हैं। सो, हम लोग हैप्पी को हैप्पी का फॉन्ट फैमिली चेंज कर चुके हैं। अब ये जो हमारा बसंत पंचमी है इसका भी फॉन्ट फैमिली चेंज कर लेते हैं। इसका फॉन्ट फैमिली हम लोग इम्पैक्ट रखते हैं, थोड़ा बोल्ड दिखाई देगा।
ठीक है। अब देखिए ये फ़ॉन्ट की जो फैमिली वो आपको दिखाई दे रही होगी, उसमें दिखाई नहीं दे रही थी ये क्या लिखा हुआ है, बट अभी आपको प्रॉपरली समझ में आ रहा है कि क्या लिखा हुआ है, ठीक है ना। सेकेंड ये जो हमारे नीचे कंटेंट है इसको हम लोग अब इसका भी हम लोग फ़ॉन्ट की फैमिली चेंज कर लेते हैं सिंपली। तो मैं इसका फ़ॉन्ट की फैमिली चेंज कर ले रहा हूँ एंड uh, मैं इसको बोल्ड ही थोड़ा रखूँगा या लाइट रेगुलर रख लेते हैं, लेकिन रेगुलर में थोड़ा सा बोल्ड नज़र आएगा, ठीक है। तो इसको हम लोग लाइट रख के देखते हैं कैसा लग रहा है। ठीक है, लाइट अच्छा लग रहा है, ठीक है, गुड। सबको सेलेक्ट करेंगे एंड इसको नीचे यहाँ पे लाएंगे, कंट्रोल टी करेंगे एंड इसका साइज़ थोड़ा हम लोग बड़ा करेंगे कुछ इस तरह से एंड यहाँ पे एडजस्ट करेंगे, ठीक है। अब इसको पहले क्या करते हैं हम लोग, सबसे पहले अलाइन कर लेते हैं। तो हम लोग इसको सेंटर कर ले रहा हूँ मैं पहले। अब फ्रेंड्स इसका हम लोग कलर करेक्शन कर लेते हैं, ठीक है। तो सिंपली मैं क्या करता हूँ, हैप्पी को पकड़ता हूँ एंड इसको थोड़ा सा मैं नीचे कर दे रहा हूँ कुछ इस तरह से। एंड जो बसंत पंचमी है उसका कलर हम लोग रेड करते हैं, ठीक है। सिंपली मैं इसको यहाँ से रेड कर दे रहा हूँ। एंड जो हैप्पी है, हैप्पी का कलर हम लोग वाइट रखेंगे, बट इसके अंदर हम लोग स्ट्रोक फिल करने वाले हैं, ठीक है। तो हैप्पी लेयर को सिलेक्ट करेंगे एंड एफएक्स में जाकर स्ट्रोक पे क्लिक करेंगे एंड स्ट्रोक में हम लोग वाइट कलर फिल करेंगे, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी हमारा बैकग्राउंड वाइट ही है, ठीक है। तो आप अपने बैकग्राउंड से मिलता जुलता हुआ कलर इसमें फिल करोगे एंड स्ट्रोक का साइज हम लोग टू रखेंगे एंड इंटर एंड इसको हम लोग इसके ऊपर अप्लाई करेंगे। सॉरी, हम लोग हैप्पी का जो लेयर है वो सबसे टॉप पे रहेगा ऊपर, ताकि स्ट्रोक हमारा यहाँ पे नज़र आए, ठीक है, गुड। अब फ्रेंड्स क्या करते हैं, नीचे यहाँ पे एक हम लोग एक शेप बना लेते हैं। तो सिंपली मैं यहाँ से लेता हूँ अपना लाइन टूल एंड यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करता हूँ कुछ इस तरह से एंड इस लाइन का कलर हम लोग यहाँ से इसके यहाँ से पिक करेंगे एंड पिक करने के बाद सिंपली फिल्टर में आएंगे एंड आएंगे ब्लर, मोशन ब्लर पर क्लिक करेंगे, convert to smart object and यहाँ से इसका मोशन ऐड करेंगे, ठीक है। कम कर लेते हैं थोड़ा, गुड, ओके कर लेते हैं। सो, इतना हमारा पोस्ट यहाँ पे रेडी हो चुका है। बट फ्रेंड्स अब क्या करते हैं, इसके जो बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड में हम लोग टेक्सचर अप्लाई करते हैं। टेक्सचर अप्लाई के लिए मैं सिंपल आपको तरीका बहुत बार बता चुका हूँ, फिर एक बार बताता हूँ। सिंपली हमारा बैकग्राउंड को सेलेक्ट करो, फिल्टर में जाओ एंड यहाँ पर देखो एक नॉइज इफेक्ट मिलेगा आपको, इसमें ऐड नॉइज कर देना है, ठीक है। देखिए इसमें कितना अच्छा आपको इफेक्ट नज़र आ रहा है, ठीक है ना। मैं इसका थ्री कर दे रहा हूँ, थ्री एंड ओके। देखिए इसके अंदर कितना अच्छा सा हमारा इफेक्ट आ गया। मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, देखिए ये प्लेन है एंड और देखिए हमारा पे यहाँ पे टेक्सचर आ चुका है, ठीक है ना फ्रेंड्स। अब हम लोग क्या करते हैं, जो हमारा बसंत पंचमी है इसमें भी हम लोग स्ट्रोक अप्लाई करते हैं, ठीक है। मैं सिंपली इसको सेलेक्ट करता हूँ बसंत पंचमी को एंड एफ एक्स में जाता हूँ एंड स्ट्रोक पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। सिंपली स्ट्रोक में मैं क्लिक करूँगा तो इसके अंदर देखिए स्ट्रोक ये फिल हो चुका है। स्ट्रोक में हम लोग जो कलर है आप यहाँ से इसको कलर मैनेज कर सकते हो, ठीक है। कलर चेंज भी कर सकते हो। मैं इसका कलर यहाँ से येलो कर दे रहा हूँ, ठीक है, ओके। एंड यहाँ से इसका स्ट्रोक साइज मैं बढ़ाता हूँ सिंपली, तो ये कुछ इस तरह से हमारा दिखाई देगा ना। ओके मैं कर देता हूँ। सो फ्रेंड्स इतना हमारा पोस्ट हो चुका है। अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे अपना लोगो एंड नीचे अपना यहाँ पर फुटर लगा लेते हैं, ठीक है। सो नाउ फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मेरा लोगो लग चुका है, नीचे यहाँ फुटर लग, लग चुका है। तो हम लोग फुटर का जो कलर है इसको हम लोग चेंज कर लेते हैं। इसको हम लोग थोड़ा सा डार्क करेंगे ताकि हमारा जो इसमें मैटर है वो पूरी तरह से विजिबल हो जाए, ठीक है। तो हम लोग यहाँ से ऐसा कलर ले लेंगे एंड जो इसके ऊपर जो कलर है ये, ठीक है, इसको हम लोग रेड करेंगे, ठीक है। मैं इसका कलर यहाँ से पिक कर ले रहा हूँ सिंपली, ओके। सो फ्रेंड्स ये पोस्ट होती है यहाँ पर कंप्लीट। आई होप फ्रेंड्स ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मन में कोई डाउट है तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे बता सकते हो एंड मेरा इंस्टाग्राम एंड फेसबुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके मैं डिस्क्रिप्शन चेक कर लो एंड मुझे इंस्टाग्राम एंड फेसबुक को फॉलो कर सकते हो एंड कोई भी डाउट हो तो मुझसे वहाँ पे पूछ सकते हो। जितना जल्दी हो सके मैं उसका जवाब दूंगा। मैं मिलता हूँ कुछ और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।